कि इतनी मुश्किल मुहबबत थी उनसे मैं कहने को राजी नहीं था वो समझने को राजी नहीं थे समझा रहा है तो वो मेरे बिल्कुल पासा के घड़ी होगी गूर के देखा और मुझे मन मचल रहा था इससे कह दूँ लेकिन एक दड़ था कि ऐसा ना हो जाई ये लड़की छोड़के बाग जाए जितना बात करती वो भी न करे तो कहानी क्या थी कि हमने मुपर उंगली रख ली नैन बिभीशन बोल गए हमने हमने मुपर उंगली रख ली नैन बिभीशन बोल गए जितने रास को फेरा वो सामने खड़ी ती उसने थोड़ा मुझ को फेरा हलकी सी मुस्कान बरी दिल पे मेरे हाथ धरा और हसकर पागल बोल गए और हचके पागल बोल गए हमने हमने मुझ पर उंगली रख ली नैन विपीशन बोल गए जिनको हिंदी कम आती है वह बात में भी सुन सुन क सुन ले ना समझ में आ जाएगा देरी देर करके है ना हां हिंदी बड़ी समझ से आये हिंदी नी आती है अजकल लोगों को यह कॉंड़मेंट वाले हैं 44 आते ही नहीं कितने होते हैं बदाओ कितने कितने 44 होते हैं है ना तो एसा था कि शब्दों की अवकात कहां थी जब प्रेम होता है तो वहाँ शब्द खत्म हो जाते हैं असली वाला तो वो घूर के देख रही थी तो शब्दों की या उकाद कहा थी अध्शरकी तो बात परे समझना आये प्रेम नीव में पहला पत्र कौं धरे वो बोलेगी या मैं बोलबगा समझना आए समझना आए प्रेम नीव में पहला पत्थर कौन धरे मन निर्बलतों कभी न था यूँ अपनी बात बताने में होट जीब कुछ बात न माने हो बेबस से मौन धरे हमने मूपर उंगली रख ली नैन में भीशन बोल गए अब चुकि हम एक ही कॉलेज में पढ़ते थे तो क्या था कि वो मुझे रोज मिलती थी पर मुझसे नहीं मिलती थी ये गहरी बात है सबको नहीं समझने आयो हो सकता है तो ऐसे समझो कि इश्क सलीका है कठिन हमारे याँ इश्वर में और इश्क में एक सलीका होता है इश्क सलीका है कठिन ये बात काईदे गौर और उनसे मिलना और है उनमें मिलना और तो उनसे में और उनमें मिलने में बड़ा फ़र्ग होता है, तो जिन्हें जो जानते हैं, पर वो इतने में समझ गई, कि बेटा तुमसे न उपाएगा, मैं न बोल पाँगा, तो वो एक स्टेप आगया गई और रट्टा चलता रहा, सिलसिला चलता रहा, खुद से मेरा जगड़ा हुआ, सिलसिला चलता रहा, खुद से मेरा जगड़ा हुआ, न चोटी मोटी बात थी, रट्टा बड़ा तगड़ा हुआ, फिर पास से गुजरी मेरे, और जोर दे का घूर कर, तबसे ही मेरे हाथ ने, दिल है मेरा जगड़ा हुआ, और अब क्या था, दो-तीन दिन हो गए उस बात को, वो पास से गुजरी, और घूर के दिखके चली गई, मानो कुछ कहना चाहरी हो, तो एक दिन रात में मुझे नीदन आए, अब जिससे हमें इश्ख होता है, न उसे नीद आती है, और न हमें नीद आती है, तो मुझे नीदन तो न, वो लड़की क्या करने लगी, कि जैसे सबके साथ होता है, कि टाइपिंग करकर मिटा रही थी, ना जाने क्या चुपा रही थी, मैंने पूचा हाले दिल, तो वो बातों को गुमा रही थी, तब मुझे लगा, कि तकलीफ थी उसको भी शायद मुझसे ना मिल पाने क तकलीफ, तकलीफ थी उसको भी शायद मुझसे ना मिल पाने की, जैसी मुझको बेचैनी थी, उसको गले लगाने की, हम दोनों ही बेकल से थे, ये साफ समझ में आता था, फिर ठाम लिया उस पल मैंने, अब परवा नहीं जमाने की, अब देखिए किदाब, सुवे हुई मैं तयार हुआ, कॉलेज के लिए, बंधन के चल दिया, अब सब जानते क्या है ये, तो दिल डड़के जा रहा था, मेरी सुनी नहीं रहा था, करें तो करें क्या, मैं वहां पहुचा, वो आई, मैं बिल्कुल पास में चला गया उसके, बिल्कुल पास, समझते हैं, तो आखों में आखें डाली, आखों में आखें डाली, आखों से सब बोल दिया, आखों से जरने निकले और बांध इश्क का खोल दिया, बड़ी बेसवर वो भी थी, और मुझ पर बीता सबर कहां, गले लगा कर मैंने उसको कान में लव यू बोल दिया, गले लगा कर मैंने उसको कान में लव यू बोल दिया,